सीम योगी का श्रावस्ती लखना उपहरा इच दौरा जनता को देंगे विकास की सौकात केरल में भारी बारिश से बिगड़े हालात अमिच्शा बोले हालात की कर रहे मौनिटरिंग पेट्रॉल डीजल की बढ़ती कीमते करना टक किसीम बोले टेक्स घटाग पर घटाने पर कर रहे बुचार दिली एंसी आर में बदला मौसम का मिजास कई इलाकों में भारी बारिश देश में कोरोना के 14,146 नए मामले पिछले 24 घंटे में 144 लोगों की मौत नमस्कार मैं हूँ आपके साथ शुखा मैर उत्रा प्राइम टीवी में आपके स्वागत है रुख करते हैं उत्त प्रदेश की खबरों की और शनिवार को देश याम जमू कश्मीर के पलवामा में आतंकी हमले के दौरान सहारनपुर के रहने वाले सगीर एहमद की मौत हो गए वो जिस मकान में किराएप पर रहते थे उसी में घुसकर आतंकीों ने गोलिया बरसाई सगीर एहमद के पेट में गोली लगी जिस कारण उन्हें अस्पताल ले जाने पर मृत घोशित कर दिया गया उधर उनकी मौत की खबर मिलने पर सहारनपुर में रह रहे परिवार में मातम पसर गया छेत्रिय पार्शन मनसूर बदर ने बताया कि सगीर एहमद लकडी की छिलाई और कटाई का कारे करते थे तो हातंकी हमले में सहारनपुर के रहने वाले सगीर की मौत हो गई हाथसे के बाद परिवार में शोक का माहौल है आपको बता दे जमु कश्मीर के पुलवामा में ये हमला हुआ है जिसमें मौत हो गई है और आपको बता दे की सहारनपुर के रहने वाले थे जिस सागीर एहमद जिनके पेट पे गोली लगी जिस कारण उन्हें अस्पताल दे जाए गया जहाँ पे डॉक्टरों नोंने मौत के खबर सुनते ही घरवालों का बुरा हाल है और ये बताया है छेत्रे पाश्रद मनसूर बदर ने कि सागीर एहमद लकडी की चिलाए और कटाए का काम करते थे हमारे सगीर भाई जो शहर के बहुत वेतरी लकडी के कारी करते हैं वो रुखुदगार के सिल्सिले में कश्मीर गए थे और वहाँ पर आज ये हाथसा पेश आए कि उनको आतंगवादियों ने बोली मारते है जिसकी हम मदम्मत करते हैं निंदा करते हैं और कि इन सरकार च हम अपील करते हैं कि आतंगवादि बोठो या पाकिस्तानों या चीनों के खिलाफ अपना 56 सीना दिखाए और आतंगवाद को ताज नगरी आगरा में ग्राम धनौली के ग्रामीडों ने आगरा ग्रामीड विधायक हेमलता दिवाकर कोमरत गोशित कर दिया बता दे कि ताज नगरी आगरा के जगनीर रोड स्थेत धनौली और अजीजपुरा गाउं लगतार तीन दिन से गाउं की समस्या को लेकर ग्रामीड अंशिन पर बैठे हुए हैं एक दशक से ज़दा समय से ग्रामीड जल भराव की समस्या से चूज रहे हैं जिससे आक्रो विकास सावित्री चाहर ने रो रो कर बोला कि जनता विधायक का हेमलता दिवाकर के मृत्यों से आहत है उन्होंने कहा हमारी विधायक आदी ने हमारे गाउं में इतना विकास कारे कराया है कि दिन में तारे और सड़क पर पानी नज़रा रहा है इसी को लेकर हम उनकी मृत कि उसे आहत होकर दुखी हैं और उनके लिए दुख प्रकट कर रहे हैं। प्रकट करने पर मंत्री का स्थीफा दिलाए जाने पर विरोध प्रदेशन किया वहीं उन्होंने बताया कि अगर सरकार ने उनकी मांगो को नहीं सुना तो वो आंदोलन के लिए मजबूर होंगे। एक साल से प्रदेशन रत हैं और अब लखीमपुर की घटना पर भी काफी आक्रोश व्यक्त कर रहे हैं। है कि टिक्याथ घ्रॉप के कारेकर्टाओं ने प्रधान मंतotti नरीदर मोदी और मुख्यमंत्री योगयादि तनाथ का पुतलफु का भारति किसान यूनिंइन के टिक्याथ गृूप के सदसे ने बताया कि किसानों के तीन करुशी कानूनों के वापस लेने और लकीमपुर खिरी में बीजेपी के मंत्री के बेटे द्वारा किसानों को कुचल कर हत्या करने पर मंत्री का स्तीफा दिलाए जाने पर विरोध प्रदेशन किया गया है मैं उन्हें ये भी बताया कि अगर सरकार ने उनकी मंगो को नहीं सुना तो वो अंदोलन के लिए मजबूर होंगे आगरा में बस्पा का विशाल कारेकरता सम्मेलन का आयोजन किया गया सम्मेलन में बाबू मुनकाद, अली और शाम सुन्दर्शर्मा मौजूद रहे बस्पा कारेकरताओं का 2022 के चुनाओ को लेकर सम्मेलन का आवाहन किया गया आगरा के GIC ग्राउन में बस्पा कारेकरता सम्मेलन का आयोजन किया जो रहा है तसीर अब देख सकते किस तरह से विशाल आयोजन किया गया है बस्पा के द्वारा ये आयोजन आगरा में किया गया है 2022 चुनाव को लेकर तैयारी की गई हैं और विशाल आयोजन किया गया और ये जन्पत के अच्छलदा थाना छेतर के देवरिय ग्राम में एक लड़की ने आत्माहत्या के लिए बता दे कि दो चचेरी बेहन घर से सबसी लेने निकली थी लेकिन अग्यात कारणों के चलते दोनों बेहनों ने आत्माहत्या करने का प्रयास किया वहीं रेलवे ट्राक पर एक की ट्रेन से कट कर मौत हो गई वहीं एक घायल बताई जा रही है सूचना पाकर मौके पर पहुँचे परीजनों ने बताया कि घर में किसी ने भी इन दोनों को ना तो डाटा और ना ही कोई बात हुई फिर इतना बड़ा आत्मगाती कदम क्यों उठाया ये परीजनों के लिए अभी भी बहुत बड़ा सवाल है अपने घर में फोन करो फिर अपने घर में धर हमाया बातकराना ही गो तो अब बात कराना ही न हरे पर अपने घर में घर में खृँचे को और सानी को एक्सिदंट होग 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 था122 बयदर लोग छ अब लोग च ले गए फिर दो बाहा से Dec in्बहां eigenlijk आगरा में 100 करोड वैक्सिनेशन का लक्ष पूरा हो गया है वहीं लक्ष पूरा होने की खुशी में जिला अधिकारी और SSP ने 100 किलोमीटर साइकल चलाई जिला मुख्याले आगरा से फतेहपुर सीखरी तक साइकल चलाई गई उन्होंने आगरा साइकलिस्ट ग्रुप के सौ करोड वैक्सिनेशन पूरी होने पर एक खुशी का महौल देखा गया है आपको बता दे कि साइकलिंग कर खुशी जाहिर करी गई है और DM और SSP ने 100 किलोमीटर साइकल चलाई वो भी साइकलिंग ग्रुप के साथ तो सौ करोड का ये एक बड़ा आकड़ा है जिस आकड़े पे ये वैक्सिनेशन पूरा हुआ है आगरा से बड़ी खबर सामने आई है सौ करोड का वैक्सिनेशन का लक्ष्य पूरा कर लिया आगरा ने जिसके बाद ये खुशी का महौल देखा जा रहा है DM और SSP ने साइकल चला कर खुशी व्यक्त करी है साइकल रैली चला रहा है चबैल चल रहा है कोरोडे वैक्सिनेशन और सेलिबरेट करने में आज हम और आगरा साइकलिस्ट ग्रूप मिलके आज करेक्टेट से अम लोग चला स्टार्ट किया अभी लौट के अभी पचास लम्र कम्लेट किया वह वापस लौट करेंगे यह आज हमारा बहरत का वैक्षिनेशन जो करोना वैक्षिनेशन का ड्राइव है वो साव करोर पूँच किया आजमगर्ण में पिछले 16 सितंबर को हुई तेज बारिश के वज़े से अभी भी शेहर के निचले इलाकों से पानी नहीं निकल सका है वहें बारिश की वज़े से शेहर में एक महीने से बिजली गायब है वहें पहले से इतनी समस्या है और आज भी जनपद में बारिश से लोगों को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है तो आजमगर्ण से ये तस्वीरे सामने आ रही है जहाँ बारिश के जिसे लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जहाँ शहर के कई इलाकों में महीनों से बत्ती गुल है तो वहीं अब एकबा फिर बारिश दिक्कते बढ़हाती वए नजार आ रही है तेज बारिश हो रही है, जल जमाओ अभी भी है कई जगह से अभी भी पानी नहीं निकला है वही अब बफिर पानी बरस रहा है जिसके विज है से लोग को काफी दिक्कतों के सामना क Credणा पर सकता है और यहा पर नगर निगम के भी पोल खुलती दिख रहे है जिस सरह से पानी भरा हुआ है जलजमाओ है और दूसरी तरफ बिमारियों का मौसम भी है और सासफाई नहीं है और बिजली भी गुल हो रही है तो ये एक बड़ा सवाल खड़ा करता है कारिशाली पर मामला फतेहपुर जनपत के थाना बिंदकी का है जहां बदमाशो पलिस और सोजी टीम के बीच मुटभेड हो गई जिसमें दो भी उक्तों को गोली लगी है वही घायलों को इलाज के लिए स्पताल भेजा गया है मुटभेड के दोरान एक आरोपी भागने में कायम रहा तो वहीं आसपास के छेत्र में कॉम्मिंग की जा रही है आज एसोजी और बिंदकी पुलिस द्वारा बदमासों से एक मुटभेड हुई है धीग रोड पे कुछ दिन पहले एक कार लूटी गई थी यहां से और वो कार बरामद हुई है दो बदमास सनी और आशीश मुटभेड में इनको गोली लगी है यह शातिर अपराधी है लूटे रहे हैं चोरी गंगेश्टर लूट भेर सारे इनके मुगदमे है दो पोनिया भेर सारे कार्टूस लूटी हीवी कार पुराना नंबर प्लेट जो पहले गाड़ी पर लगा हुआ था उसका नंबर प्लेट लोगों ने चिंज कर दिया है वरिंदावन में राशन बाटेयों और पेंशन दिलवाने के नाम पर कई गरीब और निराश्रित महिलाओं से ठगी का मामला सामने आया है ठगी की शिकार महिलाओं ने कोतवाली पहुँचकर अपनी व्यधा सुनाई वहीं इस मामले में पलिस ने एक युवक समय तीन महिलाओं को पूस्ताच के लिए हिरास्त में लिया बताया जा रहा है कि किशोर पर धोबी गले सित एक मकान में शनिवार को सुबह से ही बड़ी संख्या में महिलाओं का जमावड़ा शुरू हो गया था जसमें से जादातर उम्रत दरावज महिलाई थी इतनी बड़ी संख्या में महिलाओं की आवा जाही पर जब छेतरवासियों ने जानकारी की तो ये मामला सामने आया उस वक्त कुछ लोग राश्रन बाटने और पेंशन दिलाने के नाम पर गरीबों निराश्रत महिलाओं से आधार कार्ड फोटो और डेर सौ रुपए वसूल लेते थे वहीं हंगामे के सूचना पर पहुची पुलिस ने एक युवक समेट तीन महिलाओं को थाने ले गई जहां पर इन पर पैसा वसूल ने और आरोप लगा रही महिलाओं ने थाने में भी नारे बाजी करते हुए उनसे पैसा देलवाने के मांग की है वह इस मामने की जाच में चुट गई है संभल में शराब माफियाओं के हॉस्टल बिलंद है ओवर रेट में शराब बेची जा रही है वहीं दुकानदारों का दावा है कि सबकुछ कंट्रोल में है देशी शराब की दुकान की मदद से शराब की दुकानों पर प्रिंट रेट से अधिक दामों पर बेची जा रही है शराब की दुकानों पर रेट लेस्ट नहीं लगाई गई है ताकि किसी बेगाने ओने पौने दावों पर शराब को बेचा जा सके वहीं प्रशासन मूग दर्शक बन कर बैठी हुई है खबर आयोध्या से हैं जहां संदिक्द परिस्तियों में युवक का शव भारत कुन्ट सरोवर में तैरता हुआ मिला युवक का शव मिलने से ही इलाके में हडकंप मजगया युवक के पहचान सूरज मिश्रा के रूप में हुई है बताद है कि मुरतक युवक सुल्तानपुर जनपत के कटिका खान पुरा का रहने वाला है सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची चौकी प्रभारी भदरसा वहने कुमार सिंग ने शव को कबज में लेकर जाच में जुट गई है पुलिस अयोध्या से ही एक खबर सामने आई है जहां संदिक्द परिस्तियों में युवक का शव मिला है कुंड में तैरता हुआ शव मिला जिसके बाद इलाके में हडकम पमज गया आपको बता देग की व्यक्ति की पहचान कर ली गई है सूरज मिश्रा के रूप में इस व्यक्ति की पहचान की गई है मृतक युवक सुल्तानफुर जनपत का रहने वाला है और सूचिना मिलने पर चौकी प्रभारी पहुँचे साथ में पुलिस का दल भी पहुँचा जि इस ने एक शफ को कबज मिले कर पोस्मॉटम के लिए भीज दिया है और आगे की जानकारी और जाच में जुट गई है बुलंच यहर के तहसील सिकंद्रबाद के गाओं दुलहेरा में मामूली सी बात पर जमीनी विवाद के चलते दो पक्षों के बीच खुनी संगहरश हो गया जिसमें दो महिलाओं समेट पाच लोग घायल हो गए दोनों पक्षों के लोगों ने एक दूसरे पर जबकल लाथी डंडे और तेज धारदार हत्यार से वार किया वह इस विवाद में एक पक्ष के तीन जबकी दूसरे पक्ष के दो लोग घायल हो गए हैं खुनी संगहरश में दोनों पक्ष एक ही परिवार से हैं सूशना वर पहुची पुलिस ने सभी घायलों को सीच्टी में भरती कराया है जहां गंभीर हालत देख चिकत्सकों ने प्रात्विक उप्चार के बाद सभी को हायर सेंटर के लिए रेफर कर दिया है ग्रामीरों की माने तो जमीन को लेकर काफी लंबे समय से ही दोनों पक्षों के बीच विवाज चल रहा है हलाकि पुलिस पूरे मामले की जाज कर रही है लखिमपर खेरी में चोरों के होसले विलंद है बीती राच चोरों ने दो घरों को निशाना बनाते हुए लाखों की नकदी और जेवरात लेकर रफुचक कर हो गए दरसल नीम गाउ ठाना छेतर के ढकिया मदन गाउ में दो अलग-अलग घरों में चोरी की घटना को इंजाम दिया गया एक घर के दिवार में निकाब लगा कर दूसरे घर के ताले तोड़ कर करीब पाँच लाग की नगदी और जेवर चोर उड़ा ले गए वहीं पीडितों ने स्थानिया पुलिस को सूचना दी मौके पर पहुझे पुलिस जाच में जुट गई है और एक ही राद दो घरों में हुई चोरियों से छेतर में दहशत का मौहल है आगरा के थाना शिम्शाबाद छेतर के धिमश्री में सीमेंट फनीचर की दुकान में भीशन आग लग गई दुकान के बेस्मेंट में आग लगने से हडकंप मच गया वहीं आग लगने से दुकान में रखा सामान जल कर खाक हो गया सामान की कीमत लगभग 20 लाख बताई जा रही है वही मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेट की कर्मचारियों ने आग पर काबू पाया मकान के पास लगे बिजली के लट्ट से हुए शौट सर्किट के चलते दुकान में आग लग गई फते बुर्जिले में खजुआ कस्बे का इतिहासिक मेला इन दिनों अपने शबाब पर है मेले का इतिहास काफी है पुराना है और मेला दशहरे के दिनों से ही शुरू होता है और उसके बाद यहां रामलीला शुरू होती है यहां दशहरे के बाद रामलीला मनाने की परंपरा लगब पास सो पचास वर्ज से चली आ रही है ये रामलीला बनारसहित पूरे उत्तर भारत में प्रसिद्ध है जो अश्विन शिल्क पक्षकी तरतिया से शिरू होकर कार्तिक पक्षकी सश्टमी तक चलती है यहां एक महा तक कुशल कारीगरु द्वारा कास्ट एवं तिन्रई से विशाल काई रावण और राम दल के स्वरूपों का निर्मार किया जाता है साथ ही पंचवी चित्रकूट सबरी आश्रम परवत अशोक वाठिका जैसे कई स्वरूप भी तियार किये जाते हैं और बता दे कि विदेशे परिटक भी आज भी इस नगरी की प्राचीनतम धरोहर को देखने आते हैं लेकिन शासन पर शासन की और पेक्षा के कारण ये गौरव मई नगरी अपना अस्तित्व बचा पाने में असफल साबित हो रही है उत्तर प्रदेश की खबरों में फिल हाल इता ही आप देखते रहे है प्राइम टिवी झाल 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 झाल